अलीपुर इलाके में गैंगवार में हुई बदमाश की हत्या की साजिश तिहाड़ जेल में रची गई थी। पुलिस ने हत्या की साजिश में शामिल दो आरोपितों को गिरफ्तार किया है। आरोपितों की पहचान हिरनकी गांव के निखिल खत्री उर्फ निक्की व मुखमेलपुर गांव के गौरव राणा के रूप में हुई है। पुलिस का दावा है कि उन्होंने गैंगवार के मामले को 48 घंटे में सुलझा लिया है। जिला पुलिस उपायुक्त बृजेंद्र यादव ने बताया कि 27 जनवरी की रात को प्रमोद की हिरनकी गांव में गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। पुलिस ने जब जांच शुरू की तो पता चला कि प्रमोद Neeraj bawana गैंग का सदस्य था। गैंगवार का मामला होने की वजह से पुलिस हरकत में आई और वारदात वाली जगह के आसपास के सीसीटीवी कैमरों की फुटेज खंगाली व मुखबिरों को सक्रिय किया। इसके बाद निखिल व गौरव को पकड़ा गया। पूछताछ के दौरान आरोपितों ने बताया कि वह प्रमोद की हत्या की साजिश में शामिल थे। उन्होंने ही प्रमोद की रेकी की थी। जानकारी जुटाकर उन्होंने तिहाड़ जेल में बंद Rohit moi को दी थी। इसके बाद Rohit moi ने जेल से ही प्रमोद की हत्या के लिए अपने गुर्गों को निर्देश दिया था। इस दौरान यह भी पता चला कि प्रमोद की हत्या Neeraj bawana का नजदीकी होने की वजह से की गई थी। फिलहाल पुलिस मामले से जुड़े अन्य आरोपितों की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी कर रही है। पुलिस का कहना है कि हिरासत में लेकर Rohit moi से भी पूछताछ की जाएगी। Rohit moi गोगी के मरने के बाद गोगी के गैंग की कमान जेल से ही संभाल रहा है।
27 जनवरी की रात तकरीबन दस बज के तीस मिनट पर श्री प्रमोद कुमार की हत्या कर दी गई, थाना अलीपुर, गांव हिरनकी। ऐसा माना जाता है कि ये Neeraj bawana के नजदीकी थे और इस घटना को गोगी गैंग के लोगों ने अंजाम दिया है। इन्वेस्टिगेशन के दौरान हमने दो लोगों को अरेस्ट किया है, जिन्होंने इस पूरी घटना की प्लानिंग, इसकी रैकी और शूटर्स को ये जानकारी प्रोवाइड करवाना कि ये कब बाहर निकलने वाले हैं और कब इनको मारना है इत्यादि में अपना रोल अदा किया था।